श्री कृष्ण कहते हैं, इन पांच कारणों से ही लोग बनते हैं गरीब। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार इन पांच कारणों से मनुष्य के जीवन में आती है दरिद्रता। गीता में उपदेश देते हुए भगवान श्री कृष्ण ने कहा था कि मनुष्य अपने जीवन में आने वाले सुख दुख, गरीबी अमीरी के लिए स्वयं ही जिम्मेदार होता है। उसके द्वारा किए जाने वाले कर्म ही उसकी गरीबी का कारण बनते हैं। यदि वो बुरे काम करता है तो उसे उसका बुरा ही फल मिलता है और अच्छे कर्म करता है तो अच्छा ही फल मिलता है। मनुष्य को ये छूट है कि वो यथाशक्ति कार्य करके धन अर्जित करे और उसका उपभोग स्वयं करे, परंतु उसे उसमें इतना भी रस नहीं होना चाहिए कि वो अधर्म का मार्ग पकड़ ले। हम रोजाना जीवन में कुछ ऐसे कार्य करते हैं जो मनुष्य को नकारात्मकता से भर देते हैं। मनुष्य की चाहे भाग्य रेखा कितनी भी लंबी क्यों न हो, लेकिन अगर वो ये पांच काम करता है तो उसे गरीबी का ही सामना करना पड़ता है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण भगवान श्री कृष्ण के मित्र सुदामा है, जिन्हें अपने भूल के कारण गरीबी का सामना करना पड़ा था। यदि हम उस भूल को सुधार ले और ये छोटी गलतियां करने से बचे तो हम भी अपने जीवन से दुख, दारिद्र्य और निराशा को भी समाप्त कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं भगवान श्री कृष्ण ने ऐसे कौन से कार्यों के बारे में बताया है। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। सबसे पहली बात, जिस घर में भगवान को भोग लगाए बिना ही अन्न ग्रहण किया जाता है उस घर में दरिद्रता सदैव निवास करती है, क्योंकि जिस विधाता ने मनुष्य को अन्न प्रदान किया है, अगर मनुष्य उसे ही भूल जाए तो ये निरादर है। मनुष्य को कभी भी दूसरे के हिस्से का भोजन भी स्वयं नहीं खाना चाहिए। घर में बनाए हुए भोजन पर भी पशुओं का अधिकार बताया गया है। सबसे पहले ईश्वर का प्रसाद, तत्पश्चात गोमाता और कुत्ते का भी हिस्सा होता है, क्योंकि गोमाता में समस्त देवी देवताओं का निवास है और वो सभी मनुष्यों को दूध प्रदान करती है। अतः गोमाता को रोटी खिलाना सबसे बड़ा पुण्य का काम है।
जिस घर के लोग देवी देवताओं को भोग नहीं लगाते, पशुओं की सेवा नहीं करते, ऐसे घर में नित्य ही दरिद्रता, क्लेश और दुख बढ़ता जाता है। दूसरा काम, दान न करना। श्री कृष्ण कहते हैं कि जिस घर के लोग अपने सामर्थ्य के अनुसार दान धर्म नहीं करते, उनसे लक्ष्मी रूठ जाती है। धन का सदुपयोग दान से ही है। दान करने से ही धन में वृद्धि होती है। अतः धन का दान न किया जाए तो ऐसा धन कष्टकारक होता है, वह सुख शांति प्रदान नहीं करता। इसलिए मनुष्य को समय समय पर दान अवश्य करना चाहिए। द्वार पर आए भिक्षुक को भी कभी दुत्कारना नहीं चाहिए। तीसरी बात, स्त्री का अपमान। भगवान कृष्ण कहते हैं, स्त्री माँ लक्ष्मी का ही रूप है। स्त्री के साथ हिंसा करना, मारपीट करना पाप है। इससे लक्ष्मी रूठकर चली जाती है। जिस घर में स्त्री सदैव आनंदित रहती है, ऐसे घर में माँ लक्ष्मी का सदैव निवास होता है। जिस घर की स्त्रियां सदैव शोक करती है, दुखी रहती है और श्राप देती है, ऐसे घर से लक्ष्मी सदा के लिए चली जाती है। चौथा काम, मदिरा एवं जुआ खेलना। जिस घर के सदस्य मदिरा का पान करते हैं, जुआ खेलते हैं, उनके सभी पुण्य कर्म भी नष्ट हो जाते हैं। जुआ खेलने से धन का दुरुपयोग होता है, इससे माँ लक्ष्मी भी रूठ जाती है। अतः मनुष्य को धन का केवल सदुपयोग ही करना चाहिए, तभी उसके पास धन की वृद्धि होती है। पांचवी बात, परस्त्री गमन। परस्त्री गमन को पाप माना गया है। बाली से लेकर रावण तक, रामायण से लेकर महाभारत तक इसके अनेकों उदाहरण मिलते हैं कि पराई स्त्री की चाह रखने वाले का अंत एक ना एक दिन अवश्य हो जाता है। इसलिए अपने स्त्री के अलावा अन्य स्त्री के साथ कभी प्रसंग ना करे, ये पाप है, इससे लक्ष्मी रूठ जाती है। तो दोस्तों, ये थे वो पांच काम जिन्हें करने से व्यक्ति के जीवन में गरीबी, क्लेश और दुख आता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। धन्यवाद।